नमस्कार। तो आज के सेशन में हम यहाँ पे जो इथिक्स की क्लास चल रही है दृष्टि आई की उसके अगले सेशन को हम यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे। हमारा जो लास्ट सेशन था वो निष्पक्षता था, यानी इम्पार्शलिटी था, ठीक है। इसी पर हमने सेशन कुछ समाप्त किया था। अब हम इसके आगे हम यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे। इसके साथ ही मैं बता दूँ कि अगर आपने इससे पहले का सेशन नहीं देखा है तो जाके वीडियो पड़ा है, ठीक है, उसको आप पहले देखिए, तब सारी चीज़ें जो हैं समझ में आ जाएंगी। निष्पक्षता न्याय का एक प्रमुख सिद्धांत है, जिसका अर्थ है कि निर्णयकर्ता को कोई भी निर्णय सिर्फ वस्तुनिष्ठ कारणों को आधार बनाकर करना चाहिए। किसी पूर्वाग्रह, हित या मूल्य के कारण पहले से उसे किसी पक्ष के प्रति समर्थन या विरोध की मुद्रा में नहीं होना चाहिए। वहीं सूक्ष्म रूप में देखें तो निष्पक्षता में दो पक्ष निहित होते हैं। पहला, जिस व्यक्ति से हम संबंधित हैं या जिसे पसंद करते हैं उसे अवैध रूप से कोई लाभ न देना, और जिसे हम नापसंद करते हैं उसे अवैध रूप से कोई हानि न पहुंचाना। यह भी ज़रूरी है कि निष्पक्षता साबित करने के लिए अपनी पसंद के या अपने निकट के व्यक्ति के साथ अन्याय न करें। यदि एक परीक्षक उत्तर पुस्तिका जांच रहा है तो उत्तर पुस्तिकाओं में भी उसकी बेटी का उत्तर पुस्तिका भी है जो वास्तव में योग्यता के अनुसार दूसरे स्थान पर है। ऐसे में वह निम्नलिखित परिस्थितियाँ हो सकती हैं। पहला, वह बेटी के दो अंक बढ़ा दे ताकि उसे पहला स्थान प्राप्त हो जाए। यह पक्षपात है। परीक्षक को लग सकता है कि बेटी का ऊंचा स्थान आने पर लोग उसे संदेह से देखेंगे, तो वह अपनी निष्पक्षता प्रमाणित करने के लिए बेटी के अंक को कम कर सकता है ताकि उसका स्थान पांचवा या छठवां हो जाए। यह भी नकारात्मक अर्थों में पक्षपात अर्थात निगेटिव पार्शियलिटी है, जिसमें व्यक्ति खुद को निष्पक्ष दिखाने के लिए अपना या अपने निकट निकटस्थ का नुकसान करता है। उत्तर पुस्तिका जांचते समय वह ध्यान ही न रखना कि किस को कौन सा स्थान मिलने वाला है, बेटी को दूसरा स्थान ही देना चाहिए। यहाँ पे निष्पक्षता हमेशा काम में नहीं है। कभी-कभी थोड़ा बहुत पक्षपात सामाजिक हित में वांछनीय हो सकता है, परंतु यह किसी व्यक्ति विशेष के हित में न होकर समाज के हित में होना चाहिए। हालांकि वह किसी व्यक्ति के हित के माध्यम से ही पूरा होगा। यह भी जरूरी है कि जिस व्यक्ति विशेष का नुकसान हो उसकी तुलना में सामाजिक लाभ की मात्रा बहुत अधिक हो। आरक्षण की नीति का मूल आधार यही है। यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया कि इम्पार्शलिटी निष्पक्ष निष्पक्ष होना चाहिए, ठीक है। जब आप अपने दोस्तों के बीच में भी कोई समझदारी वाला जो निर्णय देते हैं तो आप वहाँ पर निष्पक्ष होकर, ठीक है, एक अहम भूमिका निभाते हैं। यानी न किसी के साथ में सकारात्मक व्यवहार, न किसी के साथ में नकारात्मक व्यवहार, तटस्थ होकर अपने मूल्यांकन करना चाहिए, तटस्थ होकर न्याय न्याय संगत जो हो वही बताना चाहिए, ठीक है।
एक यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया कि आप जो है मान लीजिएगा आप किसी अच्छे पद पर हैं, ठीक है, और आप अपनी पुस्तक उत्तर पुस्तिका जाँच रहे हो सिविल सेवा की, ठीक है, तो वहाँ पे कई कंडीशन हो सकती हैं। जैसे आपकी बेटी का जो है उत्तर पुस्तिका है, उसने पेपर अच्छा लिखा है, तो कई उदाहरणों के माध्यम से समझाने का प्रयास किया गया कि अगर आप चाहें तो दो नंबर बढ़ा सकते हैं, जिसका उसका पहला नंबर आ सकता है, पहला रैंक, या फिर ये पक्षपात होगा, ठीक है। वहीं आप दूसरा कंडीशन ये भी बताया गया है कि हो सकता है कि आपके मन में ये आए कि मैं उसका नंबर कम कर दूँ, जिससे जो है पाँचवा छठवां रैंक चला जाए, जिससे मेरे ऊपर कोई संदेह ना हो, तो ये भी नकारात्मक है, ठीक है। जितना जितने के लिए वो एलिजिबल है, जितनी, ठीक है, तो उसको दूसरा अंक ही, यानी वास्तव में जितना उसे मिलना चाहिए उसे उतना देना चाहिए, ये निष्पक्ष है, ठीक है, यानी तटस्थ होकर निर्णय आधार, निर्णय का आधार होना चाहिए। अब बात करते हैं वस्तुनिष्ठता की अर्थात ऑब्जेक्टिविटी की। वस्तुनिष्ठता शब्द का प्रयोग दर्शन, विधि तथा नीति शास्त्र जैसे विषयों के विशिष्ट अर्थों में होता है। इसका सामान्य अर्थ है कि व्यक्ति को कोई निर्णय करते समय उन सभी आधारों से मुक्त होना चाहिए जो उसकी व्यक्तिगत चेतना में शामिल है, जैसे उसकी विचारधारा, कल्पनाएँ, दृष्टिकोण, पूर्वाग्रह, रूढ़ धाराएँ, मान्यताएँ इत्यादि। यदि वह इन सभी आधारों से मुक्त होकर निर्णय के मूल में केवल अपने उन आधारों को रखेगा जो तथ्यात्मक एवं तार्किक हैं और जिन्हें प्रत्येक व्यक्ति मानने को बाध्य है, तो उसका निर्णय वस्तुनिष्ठ होगा। कहने का मतलब है कि यदि आप निर्णय ले रहे हैं तो अपने आप विचारधाराओं पर ना होकर, या फिर आपका कोई दृष्टिकोण नहीं काम करना चाहिए, या फिर किसी पूर्वाग्रह पर आप आ, के पूर्वाग्रह पर आप जो है किसी पूर्वाग्रह कोई आपका बन चुका है तो उसके बेसिस पर आप निर्णय ना करें, ठीक है। निर्णय करें तो क्या कि तथ्य क्या है, ठीक है, उसके बीच में तार्किक तार्किकताएँ क्या हैं, जो आधार है, ठीक है, जो बेस है, जो आधार है, उन्हीं के बेसिस पे हमें यहाँ पे निर्णय करना चाहिए। वहीं आगे देखते हैं कि दर्शन की भाषा में कहे तो वही नैतिक कथन वस्तुनिष्ठ कहलाएगा जिसकी सत्यता की स्थितियाँ किसी भी व्यक्ति विशेष के मस्तिष्क से स्वतंत्र हों। अब है क्या वस्तुनिष्ठता संभव है? Is objectivity possible? सौ प्रतिशत वस्तुनिष्ठता प्रायः असंभव मानी जाती है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने आरंभिक समाजीकरण की प्रक्रिया में कई ऐसे मूल्य सीखता है जो किसी न किसी वर्ग, समुदाय, प्रजाति या राष्ट्र के प्रति सकारात्मक या नकारात्मक अभिवृत्ति पैदा करते हैं। ये मूल्य धीरे-धीरे संस्कारों के स्तर पर इस तरह स्थापित हो जाते हैं कि इनसे मुक्त होने की अत्यंत कठोर प्रक्रिया के बाद भी यह दावा नहीं किया जा सकता है कि व्यक्ति सचमुच इनसे पूर्णतः तटस्थ हो गया, हो चुका है। एक ही मामले में विभिन्न न्यायाधीश अलग-अलग निर्णयों पर पहुँचते हैं तो इसका अर्थ है कि वे कहीं न कहीं अपनी आत्मनिष्ठता से स्वतंत्र नहीं हो पाते हैं।
वहीं बात करें कि अगर ऊँचे पदों पर आसीन व्यक्ति पूर्णतः वस्तुनिष्ठ नहीं है तो इसके खतरनाक परिणाम हो सकते हैं। अगर सर्वोच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश स्त्रियों के प्रति असंवेदनशील है तो अनजाने में महिलाओं से जुड़े मामलों में अन्याय कर सकता है। अगर भारत सरकार के किसी विभाग का सचिव धार्मिक अल्पसंख्यकों के प्रति संवेदनशील नहीं है तो समावेशी विकास की प्रक्रिया में बाधित हो सकती है। इसके समाधान है। पहला, सिविल व न्यायिक सेवा के चयन में उम्मीदवारों की वस्तुनिष्ठता पर विशेष ध्यान देना व चयन के बाद भी ऐसा प्रशिक्षण देना जो इन गुणों को प्रोत्साहित करे। दूसरा, प्रतिनिधि नौकरशाही व प्रतिनिधि न्यायपालिका सभी वर्गों को विशेषतः अल्पसंख्यकों को उनकी जनसंख्या के अनुमालन, अनुपालन में हिस्सेदारी देना। तीसरा, महिलाओं से जुड़े मामलों में बेंच में महिला न्यायाधीशों की उपस्थिति होनी चाहिए। अब बात करते हैं राजनीतिक निष्पक्षता की, अर्थात नॉन पार्टिशन पार्टिसनशिप। इसका सरल अर्थ है किसी दल विशेष से जुड़ाव न होना। संकीर्ण रूप में इसका अर्थ किसी दल विशेष की सदस्यता न लेना है। व्यापक रूप में इसमें यह भी शामिल है कि लोक सेवक किसी दल विशेष के प्रति निष्ठा जैसा भाव भी न रखते हों और वे सभी दलों के प्रति तटस्थ होकर राजकीय नीतियों को लागू करने के लिए प्रयास करते हों। नौकरशाही के लिए राजनीतिक निष्पक्षता के मूल्य का विकास सबसे पहले ब्रिटेन में हुआ। वहाँ दो राजनीतिक पार्टियाँ बारी बारी से सत्ता में आती थी। अतः एक एक ऐसी नौकरशाही की ज़रूरत थी जो दोनों के साथ काम कर सके। मैक्स वेबर ने भी इस समय तटस्थ नौकरशाही की अवधारणा दी, परंतु विशेषीकरण बढ़ने के बाद पूर्ण राजनीतिक निष्पक्षता संभव नहीं रह गई। इसलिए कर्मचारियों को दो वर्गों में बांटा गया। पहला, औद्योगिक श्रमिक, इन पर कोई राजनीतिक प्रबंध नहीं है। दूसरा, गैर औद्योगिक श्रमिक, इन्हें तीन वर्गों में बांटा गया। उच्च स्तर के कर्मचारी को पूर्ण राजनीतिक निष्पक्षता का पालन करना था। वहीं मध्यम स्तर के कर्मचारी राजनीतिक गतिविधियों में भाग तो ले सकते थे, पर चुनाव नहीं लड़ सकते थे। वहीं निम्न स्तर के गैर औद्योगिक श्रमिकों को पूरी राजनीतिक स्वतंत्रता प्रदान की गई थी। चीन में राजनीतिक निष्पक्षता नौकरशाही के लिए आवश्यक मूल्य नहीं है। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य ही नौकरशाह हैं और उनसे राजनीतिक निष्पक्षता की नहीं बल्कि पूर्ण राजनीतिक प्रतिबद्धता की आशा की जाती है।
अमेरिकी सरकार का कोई भी अधिकारी राजनीतिक प्रतिबद्धता नहीं रख सकता। भारत में भी इस संदर्भ में अमेरिका जैसी स्थिति है। यहाँ तक कि नौकरशाह राजनीतिक लेख भी नहीं लिख सकते। साहित्य, विज्ञान आदि विषयों पर वे लिख सकते हैं, परंतु उसमें भी राजनीतिक दृष्टिकोण नहीं झलकना चाहिए। ठीक है, यानी सिविल सेवक के क्या कर्तव्य होने चाहिए, क्या कर्तव्य है। ठीक है, चीन और अमेरिका से यहाँ पे जो है कंपेरिजन किया गया है। अमेरिका में क्या है कि वो पूरी तरीके से जो है स्वतंत्र है। ठीक है, आ, और यहाँ पे क्या बताया गया है, जबकि चीन में क्या है कि आपको यहाँ पे बताया गया है कि अमेरिकी सरकार का कोई भी अधिकारी राजनीतिक प्रतिबद्धता नहीं रख सकता। ठीक है, यानी राजनीतिक दल से किसी भी दल, किसी भी विशेष दल से आप यहाँ पे संबंधित नहीं हो सकते हैं। जो सरकार है, जो कार्य कहेगी आप अपने कार्यों का या फिर कर्तव्यों का निर्वहन करेंगे। ठीक है, बस यही चीज़ बताया गया है। साथ ही में आप किसी भी राजनीतिक लेख नहीं लिख सकते हैं अगर आप एक सिविल सेवक हैं। तो वही चीज़ें यहाँ पे कंपेरिजन करके बताई गई है। अब बात करते हैं कमिटमेंट की, अर्थात प्रतिबद्धता की। देखिए, प्रतिबद्धता एक आंतरिक गुण है। प्रतिबद्धता व्यक्ति, विचारधारा या मूल्यों के प्रति हो सकती है। प्रतिबद्धता में संज्ञानात्मक व भावनात्मक पक्ष तो होता ही है, प्रायः व्यवहारात्मक पक्ष भी होता है। अंग्रेजों के समय में राज्य पुलिस राज्य था और नौकरशाही अभिजात, रूढ़िवादी तथा असंवेदनशील थी। नेहरू ने सन उन्नीस में स्वयं को इस अर्थ में विफल माना कि वे नौकरशाही के रूढ़िवादी चरित्र को नहीं बदल पाए। उन्नीस सौ अड़सठ में इंदिरा गांधी ने एक प्रतिबद्ध नौकरशाही की मांग की। वे यह पहले ही कह चुकी थी कि नौकरशाही को बदलना होगा। उनकी यह कहकर आलोचना की गई कि वे नौकरशाही को नचाना चाहती हैं, परंतु यह प्रश्न भी उठ खड़ा हुआ कि क्या नौकरशाही को प्रतिबद्ध होना चाहिए और अगर प्रतिबद्ध होना चाहिए तो यह प्रतिबद्धता किसके प्रति हो। क्या नौकरशाही को प्रतिबद्ध होना चाहिए? Should bureaucracy be committed? Bharat एक कल्याणकारी राज्य है, पुलिस राज्य नहीं। कल्याण के कल्याण की प्रक्रिया में सिविल सेवक सबसे महत्वपूर्ण एजेंट होते हैं। अगर उनका रवैया कल्याण के प्रति निष्क्रिय या उदासीन होगा तो हमारे संवैधानिक उद्देश्यों की पूर्ति नहीं हो पाएगी। इसलिए उन्हें प्रतिबद्ध तो होना ही चाहिए। असली प्रश्न यह है कि प्रतिबद्ध किसके प्रति होना चाहिए। यह प्रश्न के संदर्भ में निम्नलिखित निष्कर्षों तक पहुंचा जा सकता है। पहला, प्रतिबद्धता मूलतः संविधान के प्रति होनी चाहिए, निरपेक्ष रूप में होनी चाहिए। अगर व्यक्ति की विचारधारा और संवैधानिक विचारधारा में विरोध है तो भी संविधान को प्राथमिकता देनी चाहिए।
वही बात करते हैं दूसरा कि सामाजिक न्याय व कल्याणकारी उद्देश्यों के प्रति प्रतिबद्धता होनी चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि लोक सेवक वंचित वर्गों के प्रति संवेदनशील तथा करुणावान हो और उन्हें इस बात से आंतरिक संतोष मिलना चाहिए कि वंचित समूहों को मुख्य धारा में लाने में उन्होंने सकारात्मक भूमिका निभाई है। इसके साथ ही साथ संसद द्वारा पारित विधानों तथा नीतियों के प्रति भी सामान्यतः उसे प्रतिबद्ध होना चाहिए। अगर किसी संसदीय नीति की नैतिकता पर गहरा विवाद है और सर्वोच्च न्यायालय में वह नीति प्रश्नगत है तो कुछ समय के लिए उसके प्रति तटस्थ रहा जा सकता है। संसद की जो नीतियाँ संविधान के अनुरूप हैं, उनकी प्रति प्रतिबद्धता होनी चाहिए। यानी यहाँ पे कहता बताया गया है कि जिस तरीके से संविधान हमारा कहता है, उसी प्रकार हमें कार्य करना चाहिए। कुछ मामले ऐसे होते हैं जो कि न्यायालय में जो है प्रश्नगत रहते हैं, ठीक है। तो प्रश्नगत इन द सेंस मतलब उनका निर्णय अभी नहीं आया होता है, तो ऐसे मामलों में सिविल सेवक को तटस्थ रहना चाहिए, ठीक है। चूँकि लोक सेवक को किसी विशेष दल या गठबंधन की सरकार के अधीन काम करना होता है, इसलिए उसे साधारणतः सरकारी नीतियों, नियमों व आदेशों का प्रतिबद्धता से पालन करना चाहिए। नीति निर्माण के समय उसे स्पष्टता से अपनी राय रखनी चाहिए, किंतु नीति बनाए दिए जाने के बाद उसे नीति को प्रतिबद्धता से लागू करना चाहिए। इसके विपरीत आचरण केवल उन नीतियों के संदर्भ में किया जा सकता है जो संविधान की मूल भावना के प्रतिकूल हैं तथा जिनकी न्यायिक समीक्षा की प्रक्रिया चल रही है। सिविल सेवक को अपनी आचरण संहिता अर्थात कोड ऑफ कंडक्ट तथा नीति संहिता अर्थात कोड ऑफ एथिक्स के प्रति प्रतिबद्ध होना चाहिए। किसी राजनीतिक दल या नेता विशेष के प्रति प्रतिबद्ध नहीं होना चाहिए। यदि वह किसी दल की विचारधारा से प्रभावित है तो भी उसे ध्यान रखना चाहिए कि यह प्रभाव उसके व्यक्तिगत जीवन तक सीमित रहे और सरकारी कार्य में हस्तक्षेप न करे। राजनीतिक दल को भी उसकी इस मनःस्थिति का अनुमान न हो तो बेहतर है। अब बात करते हैं करुणा की अर्थात कंपैशन की। करुणा का अर्थ कमज़ोर व्यक्तियों या प्राणियों के प्रति उत्पन्न होने वाली उस भावना से है जो उसकी उस कमज़ोर स्थिति को समझने तथा उसके प्रति सहानुभूति चिंता रखने में उत्पन्न होती है। यह भावना व्यक्ति को प्रोत्साहित करती है कि वह पीड़ित व्यक्ति के दुख को दूर करने में सहायता करे। माना जाता है कि संपूर्ण विश्व में परोपकार की भावना का मूल तत्व करुणा ही है।
बुद्ध व महावीर ने करुणा पर अत्यधिक बल दिया है। करुणा से मिलता जुलता एक अन्य भाव दया है। दया व करुणा में निम्नलिखित अंतर है। पहला, दया एक विशिष्ट भाव है जो किसी विशिष्ट व्यक्ति या प्राणी के प्रति उत्पन्न होती है, जैसे विशेष परिस्थितियों में सड़क पर किसी दुर्घटनाग्रस्त जीव को देखकर दया का भाव आना। इसके विपरीत करुणा विशिष्ट के प्रति ही नहीं, सामान्य के प्रति भी हो सकती है। बुद्ध ने करुणा को नैतिकता का मूल आधार माना है और वह करुणा सामान्य के प्रति ही है। वहीं बात करें कि दया में यह निहित होता है कि दया का पात्र खुद उबरने में समर्थ नहीं है, जबकि दया करने वाला समर्थ हो भी सकता है और नहीं भी। उदाहरण के तौर पर क ख से बहुत ताकतवर है और उसे मार रहा है और ख उससे दया की भीख मांगे तो क समर्थ है। दूसरी ओर यदि क की दुर्घटना किसी बस से हो गई है और चोट ऐसी है कि कोई भी डॉक्टर उसे नहीं बचा सकता, तो उस समय डॉक्टर या कोई भी व्यक्ति दया का भाव रखेगा तो भी असमर्थ ही होगा। इसके विपरीत करुणा के लिए यह जरूरी नहीं है कि पीड़ित व्यक्ति अपनी स्थिति से बाहर निकलने में पूर्णतः अक्षम हो। दया एक तात्कालिक मानसिक अवस्था है, इसके विपरीत करुणा तुलनात्मक रूप से अस्थायी भाव है। दया का मतलब क्या हुआ कि आप जा रहे हैं, ठीक है, आपने किसी व्यक्ति को ऐसे ऐसे व्यक्ति को देखा जो कि समर्थ नहीं है, ठीक है, तो दया का भाव उसके मन में उत्पन्न हुआ और क्या हुए, आप चलते चले गए, ठीक है, आपने कुछ किया नहीं। जबकि अगर आपको करुणा होती, आपने उसके दर्द को महसूस किया होता तो करुणा भाव होती और तब आप उसके लिए कुछ करते, ठीक है। तो यही चीज़ बताया गया है कि दया एक तात्कालिक मानसिक अवस्था है, यानी इसका जो है अस्थायित्व कम होता है, जबकि करुणा जो है तुलनात्मक रूप से अस्थायी भाव है। कमज़ोर वर्गों के प्रति करुणा की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि ये वर्ग विकास की प्रक्रिया में इतने पिछड़ चुके हैं कि उन्हें मुख्य धारा में साधारण उपायों से नहीं लाया जा सकता। अगर लोक सेवकों के इनके प्रति करुणा का भाव होता तो वे उनकी दशा सुधारने के लिए भीतर से प्रतिबद्ध होंगे। समावेशी वृद्धि को साधने के लिए यह जरूरी है। अब बात करते हैं करुणा की थकान की, अर्थात कंपैशन फैटिग की। अगर कोई व्यक्ति निरंतर ऐसी परिस्थितियों में रहे जिनमें करुणा सक्रिय होती है तो धीरे-धीरे करुणा की सक्रियता में कमी आने लगती है और इसे ही करुणा की थकान कहते हैं। उदाहरण के लिए लगातार नए मरीज के आने पर नर्स की ऐसी स्थिति हो जाती है, ठीक है, करुणा की थकान जिसे कहते हैं कि बार-बार वही स्थिति आपके सामने आ रही है। अगला हमारा प्रिजर्वेंस और परसिस्टेंस अर्थात दृढ़ता की बात करते हैं।
देखिए, दृढ़ता का अर्थ है कि किसी दूरगामी तथा कठिन उद्देश्य की प्राप्ति होने तक धैर्य तथा आंतरिक प्रेरणा बनाए रखना। बीच बीच में आने वाली चुनौतियों तथा बाधाओं से हतोत्साहित करने वाली परिस्थितियों से अपनी आशावादी मानसिकता के साथ संघर्ष करते रहना। और कुछ कुछ मनोवैज्ञानिकों का दावा है कि व्यक्ति की सफलता में बुद्धि लब्धि अर्थात आईक्यू, भावनात्मक लब्धि अर्थात ईक्यू, इमोशनल क्विटेड समथिंग इसे कहते हैं, ठीक है, लब्धि को देख लीजिएगा, या आध्यात्मिक लब्धि अर्थात एस क्यू की तुलना में सबसे निर्णायक भूमिका भूमिका जो है दृढ़ता अर्थात परसेवरेंस, ठीक है, पी क्यू की होती है। दृढ़ता को बढ़ाने के कुछ उपाय हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं आप दृढ़ता को? पहला है स्वपरामर्शी प्रणाली अर्थात ऑटो सजेस्टिव मोड, यानी खुद को मोटिवेट करना, ठीक है, खुद को मोटिवेट करते रहना, बार बार अपने लक्ष्यों को अपने सामने स्पष्ट करना, जैसे कागज़ पर लिखकर, ठीक है, ताकि आप खुद से मोटिवेट, ठीक है, दृढ़ रह सके, अपने जो लक्ष्य हैं उनको बार बार काम सामने अपने लाना या फिर स्पष्ट रूप से लिखना, ठीक है, आप उसकी अभिव्यक्ति कर सकते हैं। तीसरा, लक्ष्य प्राप्ति की प्रक्रिया को तार्किक रूप से विभिन्न चरणों में बांटना, नियमित रूप से यह जांचना कि मैं कहाँ तक पहुँच चुका हूँ, जैसे शेड्यूल कहते हैं। समान लक्ष्य रखने वाले व्यक्तियों से अधिक से अधिक संवाद करना। अगला, अपने उद्देश्य की महानता में गहरा विश्वास रखना, ऐसी सूचनाओं को पढ़ते रहना जो इस विश्वास को बल दे। साथ ही साथ निराशा के क्षणों में कोई भी निर्णय तुरंत न करना और हो भी जाए तो उसे तुरंत लागू न करना। अब बात करते हैं सेवा भावना की, यानी स्पिरिट ऑफ सर्विसेज की। सेवा भावना वह मनस्थिति है जिसमें कार्य किसी लाभ या स्वार्थ को ध्यान में रखकर नहीं किया जाता, बल्कि इस भावना के साथ किया जाता है कि यह करना मेरी नैतिक जिम्मेदारी है। लोक सेवा का, लोक सेवा में इसका अर्थ यह है कि वेतन और सुविधाओं पर विशेष ध्यान न देते हुए इस भाव से काम करना कि मैं अपनी शक्तियों को अधिकतम उपयोग सामाजिक कल्याण को साधने में कैसे कर सकता हूँ। सेवा भावना के विशेष लक्षण हैं। पहला, कार्य में ही आनंद मिलना। दूसरा, यह नहीं सोचना कि मैं समाज को बेहतर बनाने के लिए कार्य कर रहा हूँ, बल्कि यह सोचना कि समाज के लिए कार्य करके मैं खुद को बेहतर बना रहा हूँ। हमारा अगला टॉपिक है भावनात्मक बुद्धिमत्ता अर्थात ई आई, इमोशनल इंटेलिजेंस। अवधारणा का ऐतिहासिक विकास यानी evolution of the concept. Darwin ने माना है कि व्यक्ति की उत्तरजीविता व अनुकूलन में इस बात का भी महत्व है कि वह अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति कैसे तथा कितनी करता है। उसी शताब्दी अर्थात उन्नीसवीं में, उन्नीसवीं शताब्दी में जब हीगल जैसे बुद्धिवादी बुद्धि तथा अमूर्तिकरण को मनुष्य की सर्वोच्च क्षमता बता रहे थे, तब अस्तित्ववादी विचारक सोरेन किर्केगार्ड सर्वोच्च क्षमता बता रहे थे।
किर्केगार्ड ने कहा था कि मनुष्य की पहचान उसकी भावना से होनी चाहिए, न कि बुद्धि से। उस समय हीगल के सम्मुख किर्केगार्ड की बात को महत्व नहीं दिया गया। सन 1920 में थार्नडाइक ने बुद्धिमत्ता के प्रकार पर विचार करते हुए सामाजिक बुद्धिमत्ता या सोशल इंटेलिजेंस की धारणा दी, जिसका अर्थ है सामाजिक संबंधों को ठीक से निभाने के लिए उचित विकल्प चुनने की क्षमता। वही वर्तमान में भावनात्मक बुद्धिमत्ता के अंतर्गत इस विशेषता को भी शामिल किया जाता है। 1940 में डेविड वेस्लर ने लिखा कि व्यक्ति की सफलताओं में सिर्फ बौद्धिक पक्ष शामिल नहीं है, बल्कि भावनात्मक पक्षों को महत्व दिए जाने की भी ज़रूरत है। वहीं सन 1950 के दशक में, वहीं सन 1950 की दशक में, I think बहुत पीछे चला गया कहा। सन 1950 के दशक में प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक अब्राहम मैस्लो ने मनुष्य के भावनात्मक पक्षों को महत्व को रेखांकित किया। सन उन्नीस सौ तिरासी में हार्वर्ड, हावर्ड गार्डनर ने बहुल बुद्धिमत्ता सिद्धांत अर्थात थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंस प्रतिपादित किया, जिसमें बुद्धिमत्ता के आठ में से दो प्रकार ऐसे थे जिनका गहरा संबंध भावनात्मक बुद्धिमत्ता से माना जाता है। पहला था अंतर्वैयक्तिक बुद्धिमत्ता, जिसके अंतर्गत दूसरों के इरादे, मनस्थितियों, अनुभूतियों, स्वभावों, इच्छाओं तथा प्रेरणाओं को समझना तथा विभिन्न व्यक्तियों को कार्य की सफलता के लिए परस्पर अनुकूलित करना शामिल है। दूसरी क्षमता थी अंतःवैयक्तिक बुद्धिमत्ता, जिसका अर्थ है व्यक्ति का स्वयं अपनी क्षमताओं, कमजोरियों, इच्छाओं, विशिष्टताओं आदि को समझना तथा अपनी भावनाओं का प्रबंधन कर पाना। सन 1985 में when pen ने पहली बार भावनात्मक बुद्धिमत्ता अर्थात इमोशनल इंटेलिजेंस शब्द का प्रयोग पारिभाषिक अर्थ में किया। हालाँकि उन्नीस में बारबरा ल्यूनर ने भी इस शब्द का प्रयोग किया था। उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार भावनात्मक लब्धि अर्थात इमोशनल क्वेटेंट क्वेटेंट शब्द का प्रयोग कीथ बिस्ले ने किया था। इस पृष्ठभूमि के बाद 1990 में दो प्रसिद्ध अमेरिकी मनोवैज्ञानिकों पीटर सेलोवी तथा जॉन मेयर ने पहली बार भावनात्मक बुद्धिमत्ता पर एक विस्तृत निबंध लिखा, जिसका शीर्षक था इमोशनल इंटेलिजेंस। आगे चलकर उन्नीस में उन्होंने एक और पुस्तक लिखी, what is emotional intelligence.
उन्नीस सौ पंचानवे में डेनियल गोलमैन, जो कि मनोविज्ञान के अनुसंधानकर्ता और न्यूयॉर्क टाइम में वैज्ञानिक विषयों के लेखक थे, ने एक अत्यंत लोकप्रिय पुस्तक लिखी जिसने भावनात्मक बुद्धिमत्ता के विचार को विश्वविख्यात बना दिया। पुस्तक का नाम था emotional intelligence why it can matter more than IQ. इसके बाद इन्होंने कई पुस्तकें इसी विषय पर लिखी। बात करें कि डेनियल गोलमैन के अनुसार भावनात्मक बुद्धिमत्ता मूलतः एक सीखी जाने वाली योग्यता है, लेकिन हमारी जैविक परिस्थितियाँ एक परिधि तक तय रहती हैं जिसके भीतर हमारी भावनात्मक बुद्धिमत्ता का विकास वातावरण आदि कारकों द्वारा सुनिश्चित होता है। उदाहरण के लिए यदि कोई व्यक्ति बचपन से ही उच्च रक्तचाप का शिकार है तो अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना उसके लिए कठिन होगा। बात करते हैं सेलेवी और मेयर का मॉडल, यानी सेलेवी एंड मेयर मॉडल। सन 1990 के शोध पत्र अर्थात इमोशनल इंटेलिजेंस में सेलेवी तथा मेयर ने कहा कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता वह योग्यता है जिससे व्यक्ति अपनी तथा अन्य व्यक्तियों की भावनाओं तथा अनुभूतियों को पहचानता है, उनमें अंतर करता है तथा इस सूचना का प्रयोग अपने चिंतन तथा क्रियाओं को निर्देशित करने के लिए करता है। वहीं सन उन्नीस सौ संतानवे की पुस्तक में सेलोवी और मेयर ने अधिक व्यवस्थित तरीके से भावनात्मक बुद्धिमत्ता को परिभाषित किया और कहा कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता वह योग्यता है जिससे भावनाओं को प्रत्यक्ष किया जा सकता है, उन्हें चिंतन प्रक्रिया से जोड़ा जा सकता है, भावनाओं को समझा जा सकता है तथा उसे नियमित किया जा सकता है ताकि व्यक्ति की वैयक्तिक प्रगति प्रोत्साहित हो सके। इसके अंतर्गत चार योग्यताएँ आती हैं। पहला, भावनाओं को प्रत्यक्ष करने की क्षमता। दूसरा, भावनाओं को भावनाओं का प्रयोग चिंतन को प्रेरित करने के लिए करना। तीसरा, भावनाओं को समझना। और चौथा, भावनाओं का प्रबंधन करना। आइए देखते हैं प्रिजर्विंग इमोशंस अर्थात भावना का प्रत्यक्ष करना। देखिए, प्रत्यक्ष का अर्थ है इंद्रियों के अनुभव के माध्यम से कोई ज्ञान प्राप्त करना, अर्थात देखकर, सुनकर या स्पर्श आदि के माध्यम से कुछ जानना। इस योग्यता के अंतर्गत यह अपेक्षा है कि व्यक्ति दूसरे के चेहरे, अन्य शारीरिक अभिव्यक्तियों, ध्वनियों, आवाज़ों या चित्रों आदि को देख सुनकर यह अनुमान कर सके कि इस व्यक्ति की मनःस्थिति कैसी है।
इस योग्यता का विशेष स्तर वहाँ दिखता है जहाँ कोई व्यक्ति अपनी मनस्थिति को छिपा रहा हो, ठीक है, और तब भी दूसरा व्यक्ति बहुत सीमित संकेतों से उसे पहचान ले। कई बार तो परस्पर, जैसे इसका उदाहरण भी आप देख सकते हैं, ठीक है, विकास सर ने दिया था कि आपका दोस्त है, मान लीजिए कि वो कोई चीज़ आपसे छुपा रहा है, ठीक है, और उसका व्यवहार में थोड़ा सा चेंजेस है, तो नॉर्मल व्यक्ति कहेगा ठीक है, उस पर उतना ध्यान नहीं देगा, हंस हंस के बातें कर रहा है सामने वाला, ठीक है। जबकि अगर कोई गहरा व्यक्ति होगा तो वो <laughs> वहीं पे डायलॉग मार देगा कि तुम जो इतना मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जो छुपा रहे हो। तो उसकी जो है विशेषता इसके अंतर्गत आती है। विरोधी संकेतों ने भी मनस्थितियों को भांपना पड़ता है। जैसे किसी हँसते हुए व्यक्ति को देखकर यह अनुमान कर लेना कि भीतर से खुश नहीं है, या खिलौनों की जिद करते हुए किसी बच्चे को रोते हुए देखकर यह पढ़ पाना कि इससे आँसू दिखावटी है। यह क्षमता सिर्फ दूसरों के संबंध में काम नहीं आती, बल्कि अपनी मनस्थितियों, भावनाओं तथा आकांक्षाओं इत्यादि के स्तर पर भी काम करती है। कई बार कई व्यक्ति परेशान होते हैं, किंतु उन्हें पता नहीं होता कि परेशान क्यों हैं। इसका अर्थ है कि वे अपनी मनस्थितियों को ठीक से पढ़ने में असमर्थ हैं। हो सकता है कि एक छोटी सी घटना उन्हें परेशान कर रही हो, परंतु सचेत स्तर पर अपनी परेशानी के कारण खोजते हुए वे उस घटना पर विचार नहीं कर रहे हों। वहीं दूसरा है भावनाओं को चिंतन प्रक्रिया से जोड़ पाने की योग्यता, अर्थात using emotions to facilitate thought process. यह पहली क्षमता की तुलना में अधिक परिपक्वता की स्थिति है। जब हम किसी अन्य व्यक्ति की भावनाओं को पढ़ लेते हैं तो प्रायः तत्काल भावनात्मक प्रतिक्रिया कर बैठते हैं तथा उस जानकारी को चिंतन से नहीं जोड़ पाते। उदाहरण के लिए, अगर किसी मित्र से बात करते समय उसके चेहरे के भावों को हम प्रतीत हो हाँ, भाव हमें, भावों से हमें प्रतीत हो कि वह हमसे गंभीर रूप से नाराज़ है, तो इस जानकारी या सूचना के दो परिणाम हो सकते हैं। पहला यह कि हम तुरंत भावनात्मक प्रतिक्रिया दें, जैसे कि झुंझलाना, लड़ना, चिल्लाना इत्यादि। और दूसरा यह कि कोई भी प्रतिक्रिया करने से पहले इस जानकारी का विश्लेषण करें, अर्थात यह सोचे कि इस नाराज़गी का कारण क्या हो सकता है, कहीं मैंने कोई ऐसा व्यवहार तो नहीं कर दिया जो इसकी गरिमा के विरुद्ध हो। तत्काल भावनात्मक प्रतिक्रिया करने से संबंध बिगड़ते हैं। ऐसे व्यक्तियों में तीव्र भावुकता भले ही हो, लेकिन भावनात्मक बुद्धिमत्ता कम होती है। जो व्यक्ति इमोशनल इंटेलिजेंस की दृष्टि से परिपक्व होगा, वह भावनाओं संबंधी जानकारी का प्रयोग उन्हीं वैचारिक पक्ष से जोड़ने में करेगा।
भावनाओं को समझना अर्थात अंडरस्टैंडिंग इमोशंस। इसका अर्थ है दूसरों की या अपनी भावनाओं को सूक्ष्मता के स्तर पर पहचानना। गौरतलब है कि छोटे बच्चों की भावनाएँ प्रायः सरल होती हैं, अर्थात सकारात्मक या नकारात्मक, सुखात्मक या दुखात्मक। किंतु व्यक्ति जैसे जैसे परिपक्व होता है, उसके मन में विभिन्न भावनाओं के अलग अलग संयोजन सक्रिय होने लगते हैं। उदाहरण के लिए, अगर दो व्यक्ति किसी पर क्रोधित हो रहे हों तो भी हो सकता है कि एक व्यक्ति के क्रोध में क्रोध और चिंता का संयोजन हो, जबकि दूसरे में क्रोध और घृणा का। कभी-कभी तो परस्पर विरोधी भाव भी एक साथ सक्रिय हो सकते हैं, जैसे किसी माता या पिता का अपने बेहद शरारती बच्चे के प्रति एक साथ क्रोध तथा करुणा से भरा होना। ठीक है, यानी यहाँ पर दो भावनाएँ माता पिता के मन में एक साथ में आ रही है, एक तो बच्चे के प्रति उसका करुणा भाव और दूसरा जो है क्रोध भी आ रहा है। हम अपनी या अन्य व्यक्तियों की भावनाओं के प्रति सटीक प्रतिक्रिया तभी कर सकते हैं जब हमें स्पष्ट समझ हो कि उसके मनोभाव में कौन-कौन सी अनुभूतियाँ शामिल हैं। भावनात्मक रूप से बुद्धिमान व्यक्तियों में विशेषता होती है कि वे जटिल से जटिल मनोभावों को भी सरल हिस्सों में बांटकर समझते हैं और एकदम समरूप सी दिखाई देने वाली भावनाओं में भी सूक्ष्म अंतर कर लेते हैं। डांटते हुए मित्र के इस भाव को समझना कि दरअसल वह क्रोध में नहीं बल्कि हमारी चिंता में परेशान है। बधाई देते हुए शत्रु की मुस्कुराहट के भीतर यह देख पाना कि इसमें प्रतिस्पर्धा का भाव और दिखावा ज़्यादा है और वास्तविक खुशी नहीं है, आदि इस योग्यता के कुछ उदाहरण हो सकते हैं। अब कैसे हम प्रबंधन करेंगे भावनाओं का, यानी मैनेजिंग इमोशंस कैसे हम करेंगे, यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। यह भावनात्मक बुद्धिमत्ता का सबसे जटिल पक्ष है। इस क्षमता का, इस क्षमता को साध लेना इस बात का प्रमाण है कि व्यक्ति भावनात्मक बुद्धिमत्ता के ऊंचे स्तर पर है। सफल समाज सुधारकों तथा राजनेताओं में इस क्षमता का होना अनिवार्य है। इसके दो पक्ष हैं। पहला, भावनाओं को अभिव्यक्त करने से पहले ही प्रतिबंधित कर देना। दूसरा, भावनाओं की अभिव्यक्ति को प्रबंधित करना। प्रबंधित करना ही है। पहले पक्ष का अर्थ है कि व्यक्ति अपनी भावनाओं का मूल्यांकन करे और यदि वे भावनाएँ या उनकी तीव्रता अनुचित है तो उन्हें अभिव्यक्ति के बिंदु तक पहुँचने से पहले ही रोक दे। उदाहरण के लिए, किसी मित्र किसी मित्र के प्रति तेज क्रोध आने पर यह समझ पाना कि उसके संपूर्ण योगदान को देखते हुए न तो यह क्रोध उचित है और न ही इसकी तीव्रता। किसी दूसरी स्थिति में ऐसा हो सकता है कि भाव तो उचित हो किंतु उसकी तीव्रता अनुचित हो। दोनों ही स्थितियों में अपने मन को संतुलित की स्थिति में लाना बुद्धिमत्ता की पहचान है।
इसके कई तरीके हो सकते हैं, जैसे अपने ध्यान को भटकाना, कुछ समय के लिए खुद को उस परिस्थिति से अलग कर लेना, तेज साँसें लेना या विषय विषय बदल देना आदि। दूसरा स्तर है कि भावनाओं को अभिव्यक्ति के स्तर पर प्रतिबंध प्रबंधित करना। इसका अर्थ है कि यदि भावनाएँ बहुत आक्रामक हो तो भी उनकी अभिव्यक्ति में इतना संतुलन ज़रूर होना चाहिए कि वे भावी संबंधों में आक्रामकता ना पैदा कर दे। उदाहरण के लिए, यदि कोई युवक अपने पिता से मतभेद रखता है और उसे मतभेद को पीढ़ी संघर्ष के कारण सुलझाया सुलझाना संभव नहीं है तो उसे अपनी बात ज़रूर रखनी चाहिए, किंतु विनम्रता के साथ और पिता का सम्मान बनाए रखते हुए। यदि बोलते हुए, यदि बोलते समय वह अपनी वाणी पर नियंत्रण नहीं रख सकता है तो उसे लिखित संदेश का विकल्प चुनना चाहिए या परिवार के किसी अन्य सदस्य के मध्यस्थ बनाना चाहिए, यानी किसी माध्यम से अपने पिता को समझाना चाहिए, किसी बहन के माध्यम से या मा, माता के माध्यम से। इसी प्रकार कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति द्वारा दिए गए प्रेम प्रस्ताव को खारिज करना चाहे तो ऐसे कारण स्पष्ट किए जाने चाहिए जिससे उस व्यक्ति के आत्मसम्मान को ठेस न पहुँचे। जैसे तुम इस लायक नहीं हो कहने के बजाय यह कह देना कि मैं पहले से प्रतिबद्ध हूँ, ठीक है, मैं पहले ही गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड है, या अगले दो साल तक पढ़ना या पढ़ना चाहती हूँ। इस तरीके से भी आप यहाँ पे कह सकते हैं। आइए बात करते हैं डेनियल गोलमैन का मॉडल, अर्थात Daniel Goleman model. Daniel Goleman एक लोकप्रिय मनोवैज्ञानिक हैं। उन्नीस सौ पंचानवे की उनकी लोकप्रिय पुस्तक emotional intelligence why it can matter more than IQ के माध्यम से ही इमोशनल इंटेलिजेंस की अवधारणा तेज़ी से प्रचलित हुई। गोलमैन का ज़्यादा बल भावनात्मक बुद्धिमत्ता के व्यवहारों व्यवहारिक पक्षों पर है। अवधारणात्मक स्तर पर उन्होंने अकादमिक तरीके का प्रयोग कम किया है। उन्होंने स्पष्ट रूप से भावनात्मक बुद्धिमत्ता को योग्यता अर्थात एबिलिटी या गुण या अर्थात ट्रैट के रूप में परिभाषित नहीं किया है। वे मानते हैं कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता एक अर्जित की जाने वाली योग्यता या क्षमता है, किंतु उसकी परिधि अर्थात रेंज हमारी जैविक संरचनाओं से भी प्रभावित होती है। उनका दावा है कि व्यवहारिक जीवन में 80 प्रतिशत या उससे अधिक सफलता इमोशनल इंटेलिजेंस तय करती है, जबकि आईक्यू का महत्व 20 प्रतिशत से कम है। उसका आ, उसका एक विवादास्पद किंतु रोचक अनुमान यह भी है, चूँकि महिलाओं में प्रायः भावनात्मक बुद्धिमत्ता अधिक होती है और वर्तमान परिस्थितियों में भावनात्मक बुद्धिमत्ता की तुलनात्मक महत्व बढ़ता जा रहा है, इसलिए भविष्य में अधिकांश क्षेत्रों में ऊँचे पदों पर महिलाओं के पहुँचने की संभावना बढ़ेगी।
गोलमैन ने भावनात्मक बुद्धिमत्ता के पांच योग्यताओं पर या या क्षमताओं का जो है समूह बनाया है। उन कौन कौन सी क्षमताएं हैं? पहला है स्वजागरूकता अर्थात सेल्फ अवेयरनेस, दूसरा है आत्मनियमन अर्थात सेल्फ रेगुलेशन, तीसरा है आत्माभिप्रेरणा अर्थात सेल्फ मोटिवेशन, और चौथा है समानुभूति एम्पैथी, और पांचवा है सामाजिक दक्षता अर्थात सोशल स्किल्स की बात यहाँ पे हम करेंगे। आइए देख लेते हैं क्या क्या इसके अंतर्गत है। स्वजागरूकता के अंतर्गत सेल्फ अवेयरनेस क्या है? इसका अर्थ है अपनी भावनाओं, अनुभूतियों, स्वभाव, मूल्यों, उद्देश्यों, क्षमताओं, कमजोरियों आदि का स्पष्ट ज्ञान। साथ में यह भी समझना कि मेरे व्यक्तित्व के पक्षों का दूसरे पर क्या प्रभाव पड़ता है। हमारे बहुत से मनोभाव अत्यंत जटिल होते हैं तथा भावनात्मक रूप से बुद्धिमान व्यक्ति उन जटिल मनोभावों तथा उनमें शामिल अनुभूतियों को समझने तथा बाकी लोगों से अलग करने में सक्षम रहता है। गोलमैन के अनुसार व्यक्ति के निर्णय तभी सही होंगे जब वह अपने मूल व्यक्तित्व से परिचित होगा। जो व्यक्ति ठीक से समझ पाता है कि वस्तुतः वह क्या चाहता है, उसके निर्णय सुलझे हुए होते हैं। दूसरी ओर जो व्यक्ति खुद को ठीक से नहीं समझते, उनके अधिकांश निर्णय बाहरी दबावों या तात्कालिक प्रलोभनों पर आधारित होते हैं और ऐसा हर निर्णय बाद में गलत साबित होता है। आत्मनियमन की बात करते हैं यानी सेल्फ रेगुलेशन की। इसका अर्थ है अपनी भावनाओं का स्वभाव और उसकी तीव्रता तथा उसकी अभिव्यक्ति को प्रतिबंधित प्रबंधित करना। इसके तीन पक्ष हैं। यदि भावना की प्रकृति उचित नहीं है तो उसे अभिव्यक्त होने से रोक देना, जैसे बहुत क्रोध होने पर मन में हिंसा का भाव आए तो उसे रोक देना। दूसरा है, यदि भावना सही है किंतु उसकी तीव्रता गलत है तो उसे तीव्रता को संतुलन कर संतुलन के स्तर पर ले जाना। जैसे अगर कोई बच्चा झूठ बोले तो दंड की तीव्रता से झूठ बोलने के लिए अपेक्षित दंड की तीव्रता से अधिक न हो, अर्थात अगर उसे बेरहमी से मारने का भाव आए तो रोक लेना। जैसे यदि कोई कर्मचारी रोज़ देर से आता हो तो उसे सीधे निलंबित करने का भाव मन में लाने की जगह उतनी ही तीव्रता रखना जितना उचित हो। भावनाओं को अभिव्यक्त देते समय ध्यान रखना कि अभिव्यक्ति की अधिकता स्वयं एक समस्या बन सकती है। जो व्यक्ति अपने क्रोध को नियंत्रित नहीं कर पाते, जीवन में उनकी सफल होने की संभावनाएँ अत्यंत धूमिल हो जाती हैं, क्योंकि अधिकांश लोग उनसे बात करना ही पसंद नहीं करते हैं। बात करते हैं आत्माभिप्रेरण की अर्थात सेल्फ मोटिवेशन की।
इसका अर्थ है कि जब व्यक्ति का उद्देश्य काफ़ी दूर हो तथा उससे बाहर से पर्याप्त अभिप्रेरणाएँ उपलब्ध न हो पा रही हो तो उसमें यह क्षमता होनी चाहिए कि वह स्वयं को निरंतर प्रेरित कर सके, यानी सेल्फ मोटिवेट हो सके। इनमें कुछ पक्ष शामिल हैं, जैसे बीच बीच में आने वाली तात्कालिक लाभों के लालच को रोक पाना। दूसरा, अगर उद्देश्य बहुत बड़ा तथा चुनौतीपूर्ण हो, जैसे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं आप तो तो कई बार मन में ऐसा भाव आना स्वाभाविक है कि सफलता नहीं मिलेगी। निराशा के ऐसे क्षणों में हार मानने के बजाय उचित समाधान का योजना बनाना। वहीं लंबे संघर्ष में होने वाली थकान व बोरियल से निरंतर जूझते रहना। अब आत्म अभिप्रेरण के तरीके क्या क्या हैं? दिन को, दिनचर्या को ऐसा बनाना कि उसमें मनोरंजन तथा अपनी रुचियों के लिए कुछ समय ज़रूर बना, बचा सके, ठीक है, जिससे आप मनोरंजन अगर आप लेंगे या फिर अपनी रुचियों के काम करेंगे तो आपको जो है सेल्फ अफर्मेशन या फिर जो है आत्म अभिप्रेरण होगा, जिसके माध्यम से आप सेल्फ मोटिवेट होंगे। ऐसे समूह में रहना जिसका उद्देश्य समान हो, ताकि आपका उद्देश्य सही है, इसकी अभिपुष्टि होती रहे, ठीक है। अगर आप यूपीएससी तैयारी कर रहे हैं तो आप किसी यूपीएससी एस्पिरेंट के साथ में ही रहिए, तो जब आपका समूह से, समूह का उद्देश्य समान होगा तब आपका जो है अभी आत्मा, इसके जो है उद्देश्य सही है तो इसकी अभिपुष्टि भी होती रहेगी। दूसरों की निराशा के क्षणों में उनके साथ खड़ा होना, ताकि वे भी आपकी निराशा के क्षणों में आपके साथ खड़े हों। वहीं विफलता, कस, डर इत्यादि की सहज अभिव्यक्ति मार्ग खोजना ताकि वे मानसिक कुंठा न बन पाए, न बन जाए। किसी अंतरंग मित्र को बताना या कागज़ पर लिखकर फाड़ देना, ठीक है, अपनी अभिव्यक्ति को यानी दर्शा देना, सारी चीज़ें। वहीं अगला है हमारा अपनी सफलताओं की संभावनाओं के प्रति सकारात्मक भाव बनाए रखना और आत्म अभिपुष्टि के लिए लिखने या मित्रों से कहने की आदत डालना, इसे ऑटो सजेस्टिव मोड कहते हैं। अगला हमारा एम्पैथी अर्थात सहानुभूति, समानुभूति। समानुभूति का अर्थ है दूसरों की अनुभूतियों और भावनाओं को सटीक रूप से पढ़ने की क्षमता, चाहे वह व्यक्ति अपनी भावना को कितना ही छिपाना चाहता हो। दूसरा है किसी की मनस्थिति को जानने के बाद उस जानकारी का प्रयोग सही निर्णय लेने के लिए करने की योग्यता, जैसे यदि पिता का मूड ठीक हो तो उनसे पैसे मांग लेना। <laughs> तीसरा है कि किसी व्यक्ति का मूल्यांकन करते हुए खुद को उसकी जगह रखकर यह समझने का प्रयास करना कि वह ऐसा क्यों कर रहा है, और अगर मैं उसकी जगह होता तो क्या मैं भी ऐसा, आ, क्या मैं भी ऐसा ही नहीं कर रहा होता। किसी नेता की आलोचना करने से पहले यह सोचना कि अगर मैं वहाँ होता तो क्या करता, लाइक पप्पू। अब बात करते हैं सामाजिक दक्षता की यानी सोशल स्किल की। इस क्षमता को ही गार्डनर की भाषा में अंतर्वैयक्तिक दक्षता कहा जाता है। इसका अर्थ है कि व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों के साथ संबंध इस तरह बनाकर रखना चाहिए कि उन संबंधों से उसे तथा सभी को लाभ हो। उदाहरण के लिए इसमें निम्नलिखित दक्षताएँ शामिल की जा सकती हैं। पहला, किसी व्यक्ति के साथ संबंधों में अगर कोई समस्या उत्पन्न हुई है तो सकारात्मक तरीके से उसका समाधान करना, न कि संबंध को समाप्त करना या ख़राब ही रहने देना। अन्य व्यक्तियों के व्यवहार के प्रति उपयुक्त फीडबैक उचित तरीके से देने की क्षमता। अगर व्यवहार अच्छा है तो ईर्ष्या से मुक्त होकर उसकी प्रशंसा करना, और अगर व्यवहार बुरा है तो चाहे वह हमारे प्रति नहीं किस, किसी और के प्रति हो तो भी इस तरह फीडबैक देना कि उसके आत्मसम्मान को ठेस न पहुँचे। इन इस परिस्थिति में फीडबैक नहीं देने का विकल्प उचित नहीं माना जाएगा, क्योंकि ऐसा होने पर वह व्यक्ति अपनी गलती समझ ही समझ ही नहीं पाएगा। फीडबैक नहीं देने का विकल्प वही ठीक है जहाँ व्यक्ति उसे समझने या स्वीकार करने में असमर्थ हो या आपको ऐसे प्रयास को अनधिकार चेष्टा मानता हो। ठीक है, यानी मित्र आपका है तो आप उसको डायरेक्टली उसका डिमोटिवेट मत कर दीजिएगा, आपका हो ही नहीं पाएगा। कहने के तरीके होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी बात सही नहीं है कि आप फीडबैक ही ना दें, ठीक है, फीडबैक आप ज़रूर दीजिए, एक तरीका होता है, वही चीज़ें समझाने का प्रयास किया गया है। अगर किसी व्यक्ति से संबंध बहुत अच्छे ना भी हों तो कम से कम ऐसे प्रकारात्मक संबंध बनाए रखना जो संगठन के उद्देश्यों की पूर्ति में सहायक हो। यदि एक मान लीजिए कि एक कर्मचारी आपके साथ बेहद अशोभनीय व्यवहार करे तो भी संबंध जो है शून्यता का विकल्प संगठन की दृष्टि से गलत माना जाएगा। इतना लचीलापन होना चाहिए कि कार्य संबंधी सहयोग बना रहे। वहीं एक समूह में सदस्य के रूप में काम करने की क्षमता, अर्थात दूसरों के काम में अनावश्यक टांग न अड़ाना, सम्मिलित प्रयासों का श्रेय अकेले लूटने की इच्छा न रखना, ठीक है, जिससे ग्रुप जो है एफिलिएशन ग्रुप की जो है, अगर आप ग्रुप में हैं इस तरीके से जो ध्यान रखते हैं तो आपका संगठन बहुत आगे जाएगा और यह सिविल सेवाओं में भी लागू होता है ये सब चीज़ें। समूह के विभिन्न व्यक्तियों की क्षमताओं, कमजोरियों, स्वभावों, रुचियों तथा अभिवृत्तियों को समझते हुए उन्हें कार्य का आवंटन करना और हर चरण में इस बात की जांच करना कि अंतर्वैयक्तिक संबंधों के कारण संगठन को हानि न पहुंचे। आइए बात कर लेते हैं भावनात्मक बुद्धिमत्ता के लाभ, अर्थात बेनिफिट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस। भावनात्मक बुद्धिमत्ता के लाभ व्यक्तिगत तथा सामाजिक जीवन के हर क्षेत्र में दिखाई पड़ते हैं। इन लाभों को निम्नलिखित शीर्षकों में बांटकर समझा जा सकता है। पहला, सिविल सेवाओं में लाभ। दूसरा, राजनीति व शासन में लाभ। तीसरा, शारीरिक स्वास्थ्य की दृष्टि से लाभ। और चौथा, मानसिक स्वास्थ्य की दृष्टि से लाभ। पांचवा, सामाजिक संबंधों में लाभ। और छठवां, आर्थिक दृष्टि से लाभ।
बात करते हैं सिविल सेवाओं में लाभ यानी बेनिफिट इन सिविल सर्विसेज की। वर्तमान में सिविल सेवाओं में तनाव का स्तर ऊँचा है, जिसका प्रमुख कारण कल्याणकारी राज्य की निरंतर बढ़ती हुई अपेक्षाएँ, गठबंधन की राजनीति के कारण परस्पर विरोधी तथा अतिशय दबाव, सीमित बजट किंतु ऊँचे उद्देश्य, मीडिया का दबाव, सिविल सोसाइटी के आंदोलन इत्यादि हैं। इतनी जटिल स्थितियों में वही व्यक्ति सफल हो पाएगा जिसमें तनाव प्रबंधन तथा अपनी व दूसरों की भावनाओं के प्रबंधन की क्षमता अधिक हो। वहीं बात करें तो सिविल सेवा, सिविल सेवक को प्रायः ऐसे कर्मचारियों के साथ काम करना पड़ता है जिनके चयन में उनकी भूमिका नहीं होती। इसलिए अगर वह उनकी योग्यताओं, क्षमताओं और रुचियों को समझ पाए तो उसी के अनुसार कार्य का विभाजन करे तो सफलता भी, सफलता की जो संभावना होती है वो क्या होती है, बढ़ जाती है। वहीं स्टाफ के साथ अपने संबंधों में ऐसी अभिव्यक्तियों का प्रयोग करना जिससे कार्यालय में स्वस्थ कार्य संस्कृति बन सके। जैसे पहला, अधीनस्थों के साथ लगभग समानता के स्तर पर बातचीत करना और उन्हें अपनी बात कहने के लिए प्रोत्साहित करना। साथ ही साथ में औपचारिक नियमों की जगह संगठन के उद्देश्य के प्रति सभी को प्रतिबद्ध बनाने की कोशिश करना और कर्मचारियों के निजी सुखों और दुखों में इस तरह सहभागी होना कि वह गहरी प्रतिबद्धता महसूस करें। इसके साथ ही कर्मचारियों को निश्चित उद्देश्य देकर पूरा करने के लिए प्रोत्साहित करना और आवश्यकता पड़ने पर खुद उनसे अधिक कठोर परिश्रम करके दिखाना। इसके साथ ही कभी अगर कभी जनता किसी मुद्दे पर उग्र है तो भावनात्मक बुद्धिमत्ता के ये लाभ भी हो सकते हैं। पहला, सटीक स्तर पर समझना कि उग्रता का वास्तविक स्तर कितना है और कितनी मात्रा में अभिव्यक्तियाँ बनावटी हैं। ठीक है, यानी सामने कर, जो आंदोलन कर रहा है उसकी जो है जायज़ का है और कितनी बनावटी लोग हैं या फिर कितनी सच्चाई है उसमें ये चीज़ें निकालना। अपनी अभिव्यक्तियों पर कठोर नियंत्रण रखना ताकि ऐसी कोई बात न निकले जो समस्या को और उग्र बना सकती हो। ऐसा, ऐसी भाषा या गैर भाषिक संकेतों का प्रयोग करना जिससे जनता व प्रशासन के बीच की दूरी कम होती हो और यह महसूस कराया जा सके कि प्रशासन वास्तव में उन्हीं के साथ है। यह कोशिश करना कि जनता की भावनाओं को सही दिशा में मोड़ दिया जाए ताकि जनता भी प्रशासन के साथ मिलकर समस्या के समाधान में सहायक हो सके। वहीं भावनात्मक बुद्धिमत्ता से युक्त प्रशासक स्वयं को तथा दूसरों को अभिप्रेरित करने में समर्थ होता है, जिसके निम्नलिखित लाभ हो सकते हैं। पहला, राजनीतिक दबाव या कार्य के दबाव के समय स्वयं को अभिप्रेरित कर पाना तथा हार न मानना। बड़ी परियोजनाओं के मामले में ऐसी परिस्थितियाँ अक्सर आती हैं जैसे लक्ष्य समय पर पूरा न हो पाना।
स्टाफ को इस तरह अभिप्रेरित करना कि आवश्यकता पड़ने पर वह संगठन के कार्य में अपनी पूरी ऊर्जा झोंक दे। वही महान प्रशासक जनता को भी इस तरह अभिप्रेरित कर दे, कर देते हैं कि समस्याएँ खुद सुलझने लगती हैं, जैसे ज़िले के विभिन्न विद्यालयों के विद्यार्थियों से श्रमदान कराना तथा आपदा जैसी स्थिति में स्थितियों का प्रबंधन कर लेना, स्वास्थ्य या पर्यावरण चेतना के प्रसार के लिए विभिन्न गैर सरकारी संगठनों, शैक्षिक कार्यकर्ताओं को प्रेरित करना। वहीं जिन क्षेत्र में जातिगत व सांप्रदायिक तनाव ऊँचे स्तर पर रहता है, वहाँ के प्रशासकों पर यह विशेष दायित्व होता है कि वे सभी समूहों के साथ मैत्री का भाव बनाए रखें, चाहे उनकी व्यक्तिगत आस्था किसी एक के साथ हो। यदि श्री जैन कलेक्टर ने, यदि श्री जैन कलेक्टर हैं और बकरीद का त्यौहार है तो उन्हें बधाई देनी होगी, और वह भी इस तरह से कि उनके मन में यदि इस त्यौहार के प्रति कटुता है तो भी वह नज़र ना आए, और अपनी भावनाओं पर कठोर नियंत्रण रख सकने वाली व्यक्ति ही ऐसे क्षेत्रों में प्रशासन चला सकते हैं। अब यहाँ बताया गया है कि रा-, राजनीति और शासन के लाभ क्या हैं, तो इसको हम अगले सेशन में देखेंगे, राजनीति और शासन में लाभ, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। So keep loving, keep supporting and keep stay with us. Thank you so much.